तो अफगानिस्तान हमेशा एक इंडियन टेरिटरी थी जिसका नाम ता गांधार महाबरत की जमाने से गांधारी थी वहाँ की महाराणी जो हस्तिनापुकुर की महाराणी थी शकूनी बहुत बड़े क्यारक्टर थे वहाँ से तो ये जो जियोग्राफी है वो हमेशा Indian Subcontinent और Indian Civilization का एक हिस्सा रही है अभी 1000 साल पहले तुर्की इंवेजिन्स शुरू हो गए भारत में और दिरे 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 ये अंदर आने लगे उसे पहला जो भारत का territory था जो इंवेडर्स ने conquer किया, कबजा किया वो था गांधार और वहाँ पर बहुत जल्दी एक बार conquer होने के बाद कुछ ही सालों में पुरा culture बदल दिया और वहाँ पर एक डाइनस्टी थी जिसको कहते है गोरी डाइनस्टी ये originally एक Hindu Buddhist डाइनस्टी थी अब ये convert हो गए और फिर वहाँ से convert होने के बाद इन्होंने भारत के ओपर आक्रमन शुरू कर दिये बहुत सारे तो ये इसका मतलब क्या है कि अफगानिस्तान औरिजनल कश्मीर है सबसे पहला कश्मीर अफगानिस्तान है आज जो कश्मीर हम देख रहे है वो एक हजार साल पहले अफगानिस्तान ने भूँ